जय हिंद बच्चों, मैं संदीप ठाकुर आप सबका jai ho institute के यूट्यूब चैनल से स्वागत करता हूं। बहुत बच्चों का डाउट आता है हमारे पास अक्सर कि भैया वो टॉपिक बताओ जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो, क्योंकि अभी NDA का पेपर फोर्थ ऑफ सितंबर से है, तो हमने सोचा कि अभी थोड़ा टाइम है, अभी से बच्चों को बता दें कि NDA के लिए कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, मैं सिर्फ NDA की बात कर रहा हूँ और किसी भी एग्जाम की बात अभी नहीं कर रहा हूँ। जो भी टॉपिक NDA के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फोर्थ ऑफ सितंबर से सबको पता है, फोर्थ ऑफ सितंबर से, ठीक है, NDA का एग्जाम है। फोर्थ ऑफ सितंबर से क्या है, NDA का एग्जाम है। तो उसके लिए हमने जो सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक हो सकते हैं NDA में, पिछले छः सात सालों का एनालिसिस करके, पिछले छः सात सालों में मैंने जो देखा, जो उससे मैंने सीखा है, जो सबसे ज़रूरी चीज़ें होती हैं तुम्हारे लिए, अब पेपर में क्या करना है, आगे कौन से टॉपिक पे ज़्यादा फोकस करना है और मेरा फोकस कौन से टॉपिक्स पे ज़्यादा रहेगा, वो सारी चीज़ें मैं अभी तुम्हें बताऊँगा। ठीक है, चलो सबसे पहले हम चलते हैं कि जो टॉपिक तुम्हारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, जो टॉपिक तुम्हारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा वो हमने देखो थंबनेल में भी लिखा है, क्या लिखा है, इतना पढ़ डाला तो एग्जाम झिंगा लाला। अगर तुमने इतना सारा पढ़ लिया जो मैं बताने वाला हूं, तो कम से कम कम से कम तुम 150 नंबर तो आराम से स्कोर कर लोगे 200 में से। और NDA में 200 में से 150 नंबर बहुत ज़्यादा होते हैं। ये एसएससी का पेपर नहीं है कि तुम्हें 90% स्कोर कर, करना है। यहाँ NDA के पेपर में अगर तुम 70 या 80% स्कोर कर रहे हो तो बहुत ही मतलब टॉपर्स में आ जाओगे। ठीक है, तो थंबनेल भी तुम लोगों ने देख लिया कि क्या होने वाला है। अब चलते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है NDA के लिए, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल है तुम्हारे लिए, और सबसे ज़्यादा जो आता है पिछले चार पाँच सालों में, वो है सिनोनिम्स। ठीक है, सिनोनिम्स मतलब सेम मीनिंग या द बेस्ट एक्सप्रेसिंग मीनिंग करके पेपर में पूछा जाता है, सेम मीनिंग आ जाएगा या द बेस्ट एक्सप्रेसिंग मीनिंग आ जाएगा। ठीक है, ये पेपर में आता है। और ये पिछले साल भी देखोगे या पिछले दो तीन सालों में देखोगे, इसके दस क्वेश्चन आते हैं। कितने क्वेश्चन आते हैं? दस क्वेश्चन। अगर ये दस क्वेश्चन आ रहे हैं और एक क्वेश्चन NDA में सबको पता है कितने नंबर का होता है, चालीस, ए, चार नंबर का होता है। दस क्वेश्चन हो गए, चालीस नंबर का हो, तो सिनोनिम से ही तुम्हें, और अगर तुम सिनोनिम पढ़ रहे हो ना तो सिनोनिम से तुम्हें एंटोनिम्स भी तैयार हो जाएगा। सिनोनिम से ही तुम्हारी vocabulary, spelling mistakes, idioms, one word सब कुछ इससे तुम्हें मिल जाएगा। तो ये आगे तुम्हारी वोकैब स्ट्रॉन्ग करने में, एयरफोर्स में, सीडीएस में, बहुत सारे एग्जाम्स में फायदा मिलेगा। लेकिन NDA में सबसे ज्यादा अगर कुछ पूछा जाता है तो वो सिनोनिम्स हर बार दस क्वेश्चन आते हैं, दस क्वेश्चन मतलब चालीस नंबर। ठीक है, उसके बाद जो दूसरा टॉपिक तुम्हारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट हो सकता है, दूसरा टॉपिक है तुम्हारा।
दूसरा टॉपिक है तुम्हारा एंटोनिम्स। एंटोनिम्स में अपोजिट वर्ड बताए, बताना होता है, अपोजिट बताना होता है एंटोनिम्स में, ठीक है। अपोजिट बताना होता है, वो सिनोनिम्स से ही निकल के आ जाएगा, इसमें ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं। अगर तुम्हें सिनोनिम्स आते हैं तो तुम्हें एंटोनिम्स भी आ जाएंगे। और मैं क्या करूंगा, पिछले 20 सालों में 2000 से लेके 2022 तक, 2021 तक जितने भी सिनोनिम्स एंटोनिम्स पूछे गए सारे क्लास में करा दूंगा। और पिछली बार भी मैंने 2010 से लेकर 2020 तक की कंप्लीट क्लासेज मैंने करा दी थी सिनोनिम्स की, जो प्लेलिस्ट पड़ी भी है, ठीक है, उसको एक बार जरूर गो थ्रू कर लेना। अब देखो बात करते हैं एंटोनिम्स के या अपोजिट वर्ड्स के, तो ये भी इनके भी 10 क्वेश्चंस आते हैं जो हर बार आते हैं, 10 क्वेश्चन आते हैं जो हर बार आते हैं। और एक क्वेश्चन होता है 4 नंबर का, तो ये भी कितना हो गया 40 नंबर, 80 नंबर तो तुम्हें इन्हीं दो टॉपिक से मिल गए। और इन दोनों टॉपिक को अलग-अलग नहीं पढ़ना है, अगर तुम सिनोनिम्स पढ़ रहे हो ना तो 80 नंबर वहीं से तैयार होंगे। और जो सिनोनिम्स मैं कराऊंगा तुम्हें वही कराना है, क्योंकि NDA सीडीएस में अब रूट वर्ड्स नहीं आते हैं, अब बेसिक वर्ड्स नहीं आते, स्टैंडर्ड बहुत ज्यादा हाई रहता है उसका वोकैब का। The Hindu, the Indian Express के वर्ड्स उसमें पूछे जाते हैं, तो इस वजह से बहुत सारे टीचर्स बेवकूफ बनाने के लिए तुम लोगों को रूट वर्ड्स, फालतू की चीजें, वो चीजें नहीं पढ़नी जो मैं कराऊंगा। मेरी गारंटी है कि 20 में से कम से कम 18-19 क्वेश्चन जरूर तुम्हारे पेपर में एज it is आएंगे, ठीक है। अब उसके बाद जो तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है तुम्हारे लिए, तीसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो होगा वो भी वोकेबुलरी का ही है, वोकैब सेक्शन का ही है। इस बार जैसे मैंने देखा ईडियम्स, ईडियम्स आ जाते हैं या प्रोवर्ब्स वगैरह, कहावतें वगैरह पूछी जाती हैं। इस बार NDA में 10 आए। अगर बात करें सीडीएस की तो सीडीएस में भी 12-12 10-10 क्वेश्चंस इन टॉपिक से आए हैं। और सीडीएस में 120 नंबर का पेपर होता है, तो उसमें ग्रामर का भी बहुत रोल होता है। अगर एसएससी की बात करें तो एसएससी में ग्रामर का ज्यादा रोल रहता है, लेकिन NDA में अगर तुम्हारी वोकैब स्ट्रांग है, वोकैब स्ट्रांग है तो वहां से NDA तुम निकाल सकते हो। कट ऑफ तो अपने आप क्लियर कर लोगे। यहां से भी 10 क्वेश्चन आते, तीनों से मिला के, तीनों से मिला के तुम्हें 120 नंबर मिल जाएंगे। और 120 में से हमारी गारंटी, जो सबसे बेकार बच्चा होगा अगर मेरी क्लासेस रेगुलर लेता रहेगा, सबसे बेकार बच्चे को भी 120 में से 100 नंबर मिल जाएंगे आसानी से। जो सबसे बेकार होगा, सबसे घटिया बच्चा होगा, अगर वो डेली पढ़ता रहेगा, डेली रिवाइज करता रहेगा, वो 120 में से 100 नंबर स्कोर कर सकता है। अब चलते हैं इसके बाद, इसके बाद जो अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, अगला जो टॉपिक होने वाला है इसके बाद ये आ गया। देखो P Q R S, P Q R S को उसमें पैराजंबल या रीअरेंज लिखा रहता है, पैराजंबल या रीअरेंज, ठीक है। पी क्यू आर एस भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गया तुम्हारे लिए। पी क्यू आर एस पिछले 5 सालों से हर बार पी क्यू आर एस के 10 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और जो बच्चे एसएससी के हैं तो एसएससी में प्री में चार, चार नंबर का पी क्यू आर एस आता है और मेंस में कम से कम 20 या 25 नंबर का पी क्यू आर एस आता है। तो एसएससी वालों के लिए सीडीएस में तो 10 क्वेश्चन आने ही है, कम से कम 10, और सीडीएस में 20 क्वेश्चन आते हैं आजकल, ठीक है। एक आता है फर्स्ट और लास्ट दे दिया जाएगा और एक ऐसे डायरेक्ट आ जाता है A B C D P Q R S वाला, क्लियर है। तो पैरा जंबल सीडीएस में 20 क्वेश्चन आएंगे, NDA में 10 क्वेश्चन आएंगे, तो 120 ऊपर हो गए और यहाँ पे कितने हो गए फिर से 40, कितने नंबर हो गए 160 नंबर हो गए। जो पेपर इस बार आया, और सीक्वेंस एक चलता है, फर्स्ट और सेकंड लगभग सेम पेपर आता है। उसके बाद जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिससे सबसे ज्यादा एरर्स पूछे जाते हैं, वो कौन सा टॉपिक है जिससे सबसे ज्यादा एरर्स पूछे जाते हैं? वो टॉपिक है प्रेपोजिशंस का। किसका टॉपिक है? प्रेपोजिशंस का टॉपिक। जैसे NDA 2020 में मैंने देखा था फिल इन द ब्लैंक्स भी आए थे, तो प्रेपोजिशन के NDA 2020 में फिल इन द ब्लैंक्स मतलब फिलर्स जो आए थे वो भी प्रेपोजिशन के आए थे। ईडियम्स आई थी तो फिक्स प्रेपोजिशन या फ्रेजल वर्ब्स की आई थी, तो प्रेपोजिशन भी तुम्हारे लिए जितना इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स है उतना ही इंपॉर्टेंट प्रेपोजिशन है, क्लियर है। तो ये मतलब ये अगर टॉपिक तुमने चार टॉपिक, कितने टॉपिक हो गए, पांच टॉपिक, अगर ये पांच टॉपिक तुमने अच्छे से कंप्लीट कर लिए तो 150 या 140 नंबर आराम से स्कोर कर सकते हो। उसके बाद ग्रामर की तो इंपॉर्टेंट क्लासेज मैं ले ही रहा हूँ, तो 170-80 नंबर तुम आराम से 200 में कर सकते हो अगर तुम्हें सारे टॉपिक्स आते हैं। और सबसे ज्यादा जिसमें तुम्हें फोकस करना है सिनोनिम्स पे और ईडियम्स में, सबसे ज्यादा फोकस तुम्हें सिनोनिम्स में, क्योंकि वोकैब याद करने में टाइम लगता है, तो सबसे ज्यादा फोकस किस पे करोगे, सिनोनिम्स और एंटोनिम्स में। क्लियर हो गया, बस आज के लिए इतना ही है, ठीक है, आज के लिए इतना ही है। ये मतलब ये टॉपिक तुम्हें करने हैं, ठीक है। और एक चीज, जो लोग NDA में पेड बैच लेना चाहते हैं हिंदी मीडियम वाले बच्चे, तो NDA टू, NDA टू के लिए एक बैच चल रहा है जो एटीन्थ ऑफ मई से स्टार्ट हुआ है, फोर्टीन्थ अगस्त तक चलेगा, मतलब 4 सितंबर को NDA का पेपर है तो 14 अगस्त को ये बैच कंप्लीट कर दिया जाएगा, ठीक है। NDA के पर्पस पर डिजाइन किया गया है और हिंदी मीडियम के लिए है, और इसका नाम क्या है, इसका नाम परिश्रम बैच है, ठीक है। तो परिश्रम बैच ले सकते हैं जो NDA की तैयारी कर रहे हैं हिंदी मीडियम के छात्र। अगर वो लोग मयंक सर कोड यूज करेंगे, M A Y A N K, Mayank sir code use करेंगे एस आई आर, तो उनको 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। और थर्टी फर्स्ट ऑफ मई से प्राइसेज हाइक होने वाले हैं, तो कोशिश ये करना अगर पेड कोर्स लेना है तो इकतीस मार्च, इकतीस मई से, थर्टी फर्स्ट ऑफ मई से पहले ले लो, ठीक है। कोर्स अगर unacademy में लेना चाहते हो तो ये ले सकते हो, ठीक है।
और देखो अगर ये तुम्हें अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, अगर पसंद आए तो लाइक कर देना, अगर कुछ गलतियां रह गई हैं या कुछ तुम्हें सजेशन देना है तो कमेंट बॉक्स में टाइप जरूर करना। और अगर तुम्हें अच्छा भी लगे, तुम्हें फायदेमंद भी हो तो अपने दोस्तों के बीच में शेयर जरूर करना, ठीक है, शेयर करना ना भूलें। और जो लोग टेलीग्राम पे जुड़ना चाहते हैं तो जय हो मयंक सर टाइप कर लेना, टेलीग्राम पे जुड़ जाओगे। और देखो thanks for watching, thank you so much everybody, tata bye bye, जय हिंद।